जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे CG Resettlement चैनल पर। दोस्तों, Exservicemen भाइयों के लिए एक बहुत बड़ी वैकेंसी निकल के आ रही है, यानी कि AWPO की तरफ से ये वैकेंसी निकल के आ रही है। ये वैकेंसी दोस्तों 2022 के दिसंबर महीने तक ही अवेलेबल है। यहाँ पे टोटल 300 से भी ज़्यादा वैकेंसीज निकाली गई है Exservicemen भाइयों के लिए। तो हम देखेंगे यहाँ पे कौन सी पोजीशन के लिए जॉब है, कौन सी रैंक वालों के लिए, उसी के साथ एज लिमिट क्या है, लोकेशन कौन सी लोकेशन के लिए जॉब है, सैलरी क्या दी गई है और उसी के साथ कॉन्टैक्ट डिटेल्स कहाँ पे आपको इस जॉब के लिए कॉन्टैक्ट करना पड़ेगा उसकी डिटेल्स भी हम यहाँ पे देखेंगे। तो यहाँ पे पहली जॉब दोस्तों हम यहाँ पे देखेंगे हेड ऑफ एडमिन के लिए निकल के आ रही है। ये जॉब दोस्तों रिटायर्ड ऑफिसर्स के लिए है और यहाँ पे एज लिमिट मैक्सिमम 55 इयर्स बताया गया है। ये जॉब दोस्तों चेन्नई लोकेशन के लिए है और यहाँ पे 18 लाख रुपीस पर एनम यानी कि सालाना सैलरी आपको दी जाएगी। उसी के साथ आपको व्हीकल फैसिलिटी भी दी जाएगी। इस जॉब के लिए दोस्तों आपको AWPO चेन्नई से कांटेक्ट करना पड़ेगा। AWPO चेन्नई का कॉन्टैक्ट नंबर यहाँ पे दिया हुआ है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे ACSO ESM के लिए तीन वैकेंसीज निकाली गई है। ये वैकेंसी दोस्तों lieutenant colonel, major, captain rank वालों के लिए है और इनके लिए मैक्सिमम एज 55 इयर्स बताया गया है। ये वैकेंसी दोस्तों शाहपुर कंदी और बेंगलोर लोकेशन के लिए निकाला गया है। यहाँ पे दोस्तों आपको सालाना सैलरी 12 लाख रुपीस दी जाएगी। इस जॉब के लिए दोस्तों आपको AWPO जालंधर से कांटेक्ट करना पड़ेगा। AWPO जालंधर का कॉन्टैक्ट नंबर यहाँ पे दिया हुआ है। उसी के साथ दोस्तों यहाँ पे फैसिलिटी ऑप्स मैनेजर पोस्ट के लिए वैकेंसी निकल के आ रही है। यह वैकेंसी रिटायर्ड ऑफिसर्स के लिए है। मैक्सिमम एज यहाँ पे 62 इयर्स बताया गया है। ये वैक-, इस वैकेंसी के लिए दोस्तों बेंगलोर लोकेशन बताया गया है और यहाँ पे 14 लाख रुपीस की सालाना सैलरी आपको दी जाएगी। इस जॉब के लिए दोस्तों आपको AWPO बेंगलोर से कांटेक्ट करना पड़ेगा। AWPO बेंगलोर का कॉन्टैक्ट नंबर यहाँ पे दिया हुआ है। उसके बाद यहाँ पे GM टैलेंट एक्विजिशन के लिए वैकेंसी निकल के आ रही है। रिटायर्ड ऑफिसर के लिए ये वैकेंसी है दोस्तों और यहाँ पे मैक्सिमम एज लिमिट 55 इयर्स बताया गया है। ये वैकेंसी दोस्तों हैदराबाद लोकेशन के लिए है और यहाँ पे 30 लाख रुपीस की सालाना सैलरी आपको दी जाएगी। इस जॉब के लिए दोस्तों आपको AWPO सिकंदराबाद को कांटेक्ट करना पड़ेगा। AWPO सिकंदराबाद का कॉन्टैक्ट नंबर यहाँ पे दिया हुआ है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे ATO पोस्ट के लिए वैकेंसी निकल के आ रही है। ये वैकेंसी दोस्तों एसएससी ऑफिसर्स के लिए है और यहाँ पे मैक्सिमम एज लिमिट 40 इयर्स बताया गया है। ये जॉब दोस्तों न्यू दिल्ली लोकेशन के लिए है। यहाँ पे दोस्तों आपको 28 लाख रुपए की सालाना सैलरी दी जाएगी और इस जॉब के लिए आपको AWPO RO दिल्ली से कांटेक्ट करना पड़ेगा। AWPO RO दिल्ली का कॉन्टैक्ट नंबर यहाँ पे दिया हुआ है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे दूसरी एक वैकेंसी निकल के आ रही है जनरल मैनेजर के लिए। ये वैकेंसी रिटायर्ड ऑफिसर्स के लिए है और यहाँ पे मैक्सिमम एज लिमिट 55 इयर्स बताया गया है। ये जॉब दोस्तों अहमदाबाद लोकेशन के लिए है और यहाँ पे सालाना सैलरी आपको 18 लाख रुपीस की दी जाएगी।
इस जॉब के लिए दोस्तों आपको AWPO अहमदाबाद से कांटेक्ट करना पड़ेगा। AWPO अहमदाबाद का कॉन्टैक्ट नंबर यहाँ पे दिया हुआ है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे मैनेजर सिक्योरिटी पोस्ट के लिए चार वैकेंसीज निकाली गई है। ये वैकेंसी दोस्तों रिटायर्ड जेसीओज के लिए है और यहाँ पे मैक्सिमम एज लिमिट 45 इयर्स बताया गया है। ये वैकेंसी दोस्तों लालरू, बद्दी, डेराबस्सी और हरिद्वार लोकेशन के लिए है। इस जॉब के लिए दोस्तों आपको fifty thousand rupees per month की सैलरी दी जाएगी। इस जॉब के लिए दोस्तों आपको AWPO अम्बाला से कांटेक्ट करना पड़ेगा। AWPO अम्बाला का कॉन्टैक्ट नंबर यहाँ पे दिया हुआ है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे बिजनेस डेवलपमेंट टेरिटरी मैनेजर के लिए दो वैकेंसीज निकाली गई है। ये वैकेंसी दोस्तों रिटायर्ड जेसीओज के लिए है और ये वैकेंसी दोस्तों चेन्नई लोकेशन के लिए निकाली गई है। यहाँ पे टोटल आपको thirty thousand rupees per month की सैलरी दी जाएगी। इस जॉब के लिए दोस्तों आपको AWPO चेन्नई से कॉन्टैक्ट करना पड़ेगा। AWPO चेन्नई का कॉन्टैक्ट नंबर यहाँ पे दिया हुआ है। उसके बाद यहाँ पे हम देखेंगे सीनियर एग्जीक्यूटिव प्रहारी मैनेजर के लिए दस वैकेंसीज निकाली गई है। ये वैकेंसी दोस्तों रिटायर्ड जेसीओज के लिए है और ये जॉब दोस्तों चेन्नई लोकेशन के लिए निकाली गई है। इस जॉब के लिए आपको थर्टी फाइव थाउजेंड से लेके forty five thousand rupees per month की सैलरी दी जाएगी, प्लस आपको टीपीटी अलाउंस भी दिया जाएगा। इस जॉब के लिए आपको AWPO चेन्नई से कॉन्टैक्ट करना पड़ेगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे स्टोर मैनेजर के लिए वैकेंसी निकल के आ रही है। ये वैकेंसी दोस्तों जेसीओस के लिए निकाली गई है और यहाँ पे maximum age limit fifty four years बताया गया है। वैकेंसी दोस्तों श्री गंगानगर लोकेशन के लिए है और यहाँ पे आपको इस जॉब के लिए twenty eight thousand rupees per month की सैलरी दी जाएगी। इस जॉब के लिए दोस्तों आपको AWPO चंडीगढ़ से कांटेक्ट करना पड़ेगा। AWPO चंडीगढ़ का कॉन्टैक्ट नंबर यहाँ पे दिया हुआ है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे गेट कीपर पोस्ट के लिए वैकेंसीज निकल के आ रही है। यहाँ पे बड़, बड़ी वैकेंसीज है दोस्तों। गेट कीपर के लिए 54 वैकेंसीज निकाली गई है। ये वैकेंसी दोस्तों रिटायर्ड जेसीओस के लिए है और ये अहमदाबाद, भावनगर, राजकोट लोकेशन के लिए वैकेंसीज निकाली गई है। इस जॉब के लिए दोस्तों आपको thirty three thousand rupees per month की सीटीसी सैलरी दी जाएगी। इस जॉब के लिए आपको ट्वेल्व आवर्स की ड्यूटी होगी और वीकली ऑफ मिलेगा। इस जॉब के लिए आपको अहमदाबाद AWPO से कांटेक्ट करना पड़ेगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे नीचे रेलवे गेटमैन के लिए 200 वैकेंसीज निकाली गई है। आप यहाँ पे देख सकते हो। यहाँ पे मैक्सिमम एज 54 इयर्स बताया गया है। वैकेंसी दोस्तों ऑल गुजरात स्टेट के लिए निकाली गई है। यहाँ पे आपको thirty two thousand rupees per month की सैलरी दी जाएगी और इस जॉब के लिए दोस्तों आपको AWPO जालंधर से कांटेक्ट करना पड़ेगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे एफडी केयर एग्जीक्यूटिव पोस्ट के लिए वैकेंसीज निकाली गई है। यहाँ पे चार वैकेंसीज अवेलेबल हैं। ये वैकेंसी दोस्तों सभी Exservicemen भाइयों के लिए निकाली गई है। यहाँ पे मैक्सिमम एज 45 इयर्स बताया गया है। ये वैकेंसी दोस्तों बानेर लोकेशन के लिए है और यहाँ पे thirty thousand rupees per month की सैलरी आपको दी जाएगी। इस जॉब के लिए आपको AWPO पुणे से कांटेक्ट करना पड़ेगा। AWPO पुणे का कॉन्टैक्ट नंबर यहाँ पे दिया हुआ है।
उसके बाद दोस्तों हम यहाँ पे नीचे देखेंगे सुपरवाइज़र एडमिन पोस्ट के लिए दो वैकेंसीज निकाली गई है। ये वैकेंसी दोस्तों ये सभी Exservicemen भाइयों के लिए है। यहाँ पे टेन प्लस टू की रिक्वायरमेंट, एजुकेशन रिक्वायरमेंट बताई गई है। ये वैकेंसी दोस्तों बेंगलोर लोकेशन के लिए है और यहाँ पे thirty five thousand rupees per month की आपको सैलरी दी जाएगी। इस जॉब के लिए दोस्तों आपको AWPO Bangalore से कांटेक्ट करना पड़ेगा। AWPO Bangalore का कॉन्टैक्ट नंबर यहाँ पे दिया हुआ है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे इंफ्रास्ट्रक्चर मैनेजर पोस्ट के लिए वैकेंसी निकाली गई है। ये वैकेंसी दोस्तों सभी Exservicemen भाइयों के लिए है और यहाँ पे मैक्सिमम एज फिफ्टी ईयर्स बताया गया है। ये वैकेंसी दोस्तों मेडचल हैदराबाद और राजकोट लोकेशन के लिए निकाली गई है। यहाँ पे आपको thirty five thousand rupees per month की सैलरी दी जाएगी। इस जॉब के लिए दोस्तों आपको AWPO Secunderabad से कांटेक्ट करना पड़ेगा। AWPO Secunderabad का कॉन्टैक्ट नंबर यहाँ पे दिया हुआ है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हो सिक्योरिटी गार्ड्स के लिए वैकेंसीज निकाली गई है। यहाँ पे दस वैकेंसीज अवेलेबल है Exservicemen भाइयों के लिए। यहाँ पे टेंथ पास की रिक्वायरमेंट बताई गई है दोस्तों। और ये वैकेंसी दोस्तों झारसुगुड़ा एयरपोर्ट लोकेशन के लिए निकाली गई है। यहाँ पे twenty five thousand rupees per month की सैलरी आपको इस जॉब के लिए दी जाएगी। इस जॉब के लिए दोस्तों आपको AWPO Kolkata से कांटेक्ट करना पड़ेगा। AWPO Kolkata का कॉन्टैक्ट नंबर यहाँ पे दिया हुआ है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे फिर से सिक्योरिटी गार्ड्स के लिए वैकेंसी निकाली गई है। ये भी दस वैकेंसीज अवेलेबल है सिक्योरिटी गार्ड पोस्ट के लिए। ये भी दोस्तों Exservicemen, सभी Exservicemen के लिए निकाली गई है। यहाँ पे मैक्सिमम एज फिफ्टी ईयर्स बताया गया है और ये वैकेंसी दोस्तों रेणु सागर लोकेशन के लिए है। यहाँ पे आपको twenty five thousand rupees per month की सैलरी दी जाएगी। इस जॉब के लिए दोस्तों आपको AWPO Lucknow से कांटेक्ट करना पड़ेगा। AWPO Lucknow का कॉन्टैक्ट नंबर यहाँ पे दिया हुआ है। तो दोस्तों ये थी डिटेल्स Exservicemen भाइयों के लिए AWPO की तरफ से निकाली गई वैकेंसीज के बारे में।
तो दोस्तों ऐसी कई जॉब्स के बारे में रेगुलर अपडेट्स पाने के लिए हमारा एंड्रॉयड ऐप डाउनलोड कीजिए और हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिए ताकि आपको Exservicemen से जुड़ी सारी जॉब और न्यूज़ की अपडेट्स रेगुलर बेसिस पे मिलती रहे। फिर मिलेंगे किसी नई वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।